गाइज पॉसिबिलिटी है सब दिखा रहा हूं मैं आपको वो देखो टोटली पूरे टोटली लाइफ दर्शन हो रहे है महादेव जी के भाई सच्छी में अगर सुकून कुछ दूसरा नाम कुछ है ना तो वह महादेव आपका रूम प्लस एक बाल्टी का ट्वेंटी रुपीज एक्स्ट्रा गरम पानी की कम से कम बजट में आप यहां पर आ सकते हो 400 रुपे का हो जाएगा और आप स्टे ले सकते हो जादा सब्सक्राइब की बीच में कैसे आप लोग में आगे हो एक निव वीडियो लेकर और आज मैं घहर में शूट कर रहा हूं आप देख सकते हैं क्योंकि हम लोग जा रहे हैं आज एक ट्रिप होगी हमारी कुछ तीन से चार दिनों की ज़्यादा और हमारी ट्रिप में हम पहले जाने वाले हैं त्रेंब क केश्वर सब दिखाऊंगा तो बने लेगा व्लोग मेंट तर चलिए मिलते आगे मैं और स्टनी मिल चुके हैं हम लोग पहुंच चुके हैं कोपट बस जिपो यहां से हमारी बस है हम लोग जाने हैं त्रेंब केश्वर यहां से हम आप बस ऑन्लैन बुक कर सकते हैं मैंने प्रेट बस के दिरू बुक किया है हम लोग मिलते आगे चलिए यह है कोपट का बस टॉप जहां से आपको बस मिलती है त्रिंब केश्वर के लिए जो कि मतलब हर उस 5 मिंट में अलग अलग बस आती है त्रिंब केश्वर की एसी न और एवेलेबल है यहां से शोगाई बुकिंग कर सकते हो और आपको सेट्स मिल जाएंगे आपे 1221 से हमारी बस्ती थाना से सी बीएस से बस टॉप से इडार एवेलेबल हो है यहां से भी 35 किलोमेटर यहां से भी 35 किलोमेटर देप त्रेंब के शुर मंदिर तो अभी चल दिए आत्य लिए्स सुवर के बच्छुए है और हम लोग बहुत चुगे नाशिक और के बहुत छलो दढ़ी थी सुरात को वस्ताबर भी दीग थी अबना बात बहुते चैनल को बूत बाइस को चैनल कि शुर से लगाने डिकी, पॉसी और कोन के, कस अब है। एंट्री ले रहे हैं भाई कुछ दिख रहा नहीं होगा शायद यह पर गया बोर्ड द्रंबकेश्वर का यह देखो यह बोर्ड है आम रून एंट्री वे चुकि मत आपको बस जो है वो अंदर तक छोड़ देती है आपको दिखकत देखो यह ऐसे बस है मैं आपको दिखाया नहीं पर स्काटिंग में यूकि बहुत ज्यादा हट से ज्यादा रच्ता वाई बहुत बहुत ज्यादा रच्ता मैंने प्लाई का अब हम लोग पहुंच चुके हैं तो वहां जारा है वही बहुत जो तर वाश्रूम लग जा रहा है वह जा रहा है बाई बहुत जो को बाई बढ़े लेका दिन बन्र के बस्टोप और मंदिर भी आपे नस्दीक में यह उन्हों कहा हम तो फर्स टाम है मुझे पता नहीं त तो अब हम लोग को फोटल लेना है और बाद में हम जाएंगे मंदिर की तरह और, महादेव जी कए और मैं, आपको बताता रहँएँगा सब यहां पर कहसे और यह पुमाता प्षालों चाहँँगा कि मैं इसके पहले जाने वाणा था के दारना कि सीरिसली मैं आपको वीडियो अप्लोड कर देता हूं जो मैं टिकेट कैंसल करना है जिसको भरोसा नहीं हो का उसके लिए यह देख लो भाई यह फॉर्म है कैंसलेशन का चाल टिकेट बांदरा टर्मिनस को हरिद्वार जर्शन देट देख लो भाई आठ तारीक राट को बार पड़ रही है और कुछ जादे ही मतलब अब क्या बता है और नहीं जा पाया मैं मतलब जाते हैं यह पर बुलावा नहीं आठा तो आपको एसे लेफ राइट मार के सामने की तरफ जाना होता है उस चैड मंदिर है तो वहीं पर कहीं होटल लेते हम देखते हैं और फिर चले बोलो हर हर महादेर ओस यह है सवराज पैलेस करके हमने यहां पर रूम लिया है जो की मंदिर से यहां सरसत है मंदिर के लिए तो हमने यहां नंतीग में एक घ kän लिया हैं कि बहुछ जबोलेते न आपको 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 टरिकरे कैसा लग रहा है जहको रुटकरिकर अलागी दिर्दद होगी था है भी कोड़ावल की किव्रानाथ नहीं सब्सक्राइब कर दो कि दो बातिया दगे तो प्रियम पितर इंबकेश्वर आगे तर इंबकेश्वर कोई बानने थाये और में भी थाइंचाना का रहा है तो आगे हम चल जाएगी तो रहा है जैसे कि हमारा ये प्रियमेंट करके नीचानगा रूम ले लिया उपर और ये सिर्फ और सिर्फ हमें पढ़ा है 700 का और वो भी शाम तक के लिए और भाई रूम काकी ज्यादा चोटा है मतलब मेरे खालते चोटा ही है और देखते हैं आपको मैं दिखा देता हूं कैसा है यहां पर देखो भा आपको मतलब आपका रूम प्लस एक बाल्टी का 20 रूपीज एक्स्ट्रा गरम पानी की तो ऐसा सिस्टम है और यह होटल में मुझे पता नहीं था कि इसके रूम इतने छोटे होगा इस वाश्रूम भी बहुत छोटा है और मतलब तुन्हों से मतलब एक वात्रूम में है औ करते हैं इसमें अध्यस पर निकलते दर्शन के लिए इस ताइम हो चुका है 6 54 और और अल्रेडी में काफी लेट हो चुका हूं मतलब मैंने सुचा है कि आम लोगी बस पॉंच जाएगी पांच बजे साढ़े पांच बजे रेडियो निकल जेंगे दर्शन लेशे बजे ब और उसके एक्जाक सामने हमें जाना है मंदिर के लिए यहां से सिदे जाके बता है उन्हाने मंदिर इस तरफ है तो बाइस हम भी पहले कई आयी नहीं तो हमें पाता नहीं है इतना तो हम चलते हैं अब ढशन करने की तरफ और वह देखो गईस वहाँ पे है जहां से आपकी कि सुगाइथ हमने यह लिए और यह एंट्री महादेव कि इत्रम्बकेश्ष्वर महादेव कि यहां पर शुरुवात में आपको ऐसा मिलता है जो आपको गर्दी नहीं रहती है जैसे ऑफ सीजन सावन के महीने में यह पूरा भर जाता है कि कहते हैं यहां पर लोग कि जो लाइन लगा रहा है लोगों है जैसे कि शिरिडी काफी लोग गए होंगी शिरिडी में देखा होगा सावन के महीने में सब बर जाता है तो हम चलते हैं आप यहां से जो है वो लाइन शुरू हो चुकी है मेरे खैस ज्यादा राष्ट नहीं है जहांता कि मुझे दुग अब आज यहां यहां पर लाइब दर्शन कर रहे हैं महादेव के आप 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 यहां से एंट्री हो चुकी है हमारी और अंदर का नहीं दिखादों में कैसा है मतब आगे बहुती सुंदर जगा है बहुत पीस है आप यह देगे आपकी यहां पर सेंट्री होगी मंदिर के लिए श्री त्यम्पकेश्वर देवस्तान ट्रस्टर पे आलेले असर्वर भक्तान चे हार्दिक स्वागत हर हर महादेव कि यह आचुका है हमारे महादेव जी का मंदिर तो कि आप देख रहे हो सामने यह आमने लिया है महादेव जी के लिए और भाई मुझे विश्वास ने हो लाए सीडियसली के हम यह आचुके बाई सुकून देख सकते हो शानती देख सकते हो अधर महादेव कि अधर महादेव यहां यहां से आप भार आ सकते हैं मंदिर में पूजा किने के बाद और मंदिर सामने ही है यह हैं हमारे त्रेमबकेश और महादेव जिसको देखने के लिए लोग दूदूर से आते हैं जिनके दर्शन करने के लोग दूदूर से आते हैं यह एक्जिट है और यह हमारे महादेव हर हर महादेव और हमारे दर्शन तो हो चुके हैं भाई कैसा लगा आपको दर्शन करके अच्छा लगा फर्स टाइम आए हम भाई सची में अगर सुकून कुछ दूसरा नाम कुछ है ना तो वह महादेव कि यह इतने मतलब पुराने मंदिर का जो डिजाइन है कि जो कल्चर है हमारा सणातन धर्म का कल्चर है कितना डिपरेंट है गाइस मतलब अलगी फील होता है सब्सक्राइब यह बहुत गर्ब की बात है हमारे लिए और गाइस आपके पास पूजा कर सकते हैं यहां पर आके प्राइज अलग अलग होते हैं मतलब प्राइज होती है संकल्प करके मुझे आदनी नाम क्या था बट फिर भी 1100 रुपे की होती है 2100 की तो मैंने पूजा करवाई थी और जो 3100 की होती है वो है जल अभिशेक जिसमें आपका जो आप जल लेते हैं वो महादेव तक जाता है और वही जल आपको आपस मिल जा जेंबर केश्वर महादेव मंदिर की सबसे अच्री बात यहां पर आएंगे अपको एक साथ तीनो ब्रह्म उष्णु महेश तीनो के दर्शन हो जाते हैं और शीवलिंग में तीनो फावास है और प्लस यहां पर गोदावरी नदी है जो कि यहां पर सबसे बड़ी नदी आ चला आपको मैं दिखाता हूं और यहां पर चीज़े यहां पर देखिए चोटा सा मंदिर जिसमें शेवलिंग है और खुद महादेव हैं यह हमारे त्रंबकेश्वर जी और वहां से थोड़े से डिस्टेंस पर यह चोटा सा मंदिर है यहां गनेश जी का मंदिर है खुआ है कर दो कर दो कि आपको पूरा मतलब दिखाने कोशिच करी पर आपने दर्शन कर भी लिए होंगे क्योंकि पहां पर अंदर जाना मंदरी कहला इकड़ मंदर जाना तो लाउड नहीं है पर क्या कहते हैं वह जो मिरर लगा रखा है उसमें पूरा लाइव दर्शन पर उसमें पूरा दिखाया पूरा जितना मिला उतनों दिखाया आप मनें पोशिच की पूरा दिखाने की तो वाइस यह हमारे नाशिक में थाने साथ कैसे आ सकते हैं अब डैरेक्ट लिए MSRTC से ब और आप आईए गाईस जाता आपका मतलब जाता पैसे लगने ने वाला बहुत ही बजट फ्रेंडले आपका पैसे लगने वाला है आपका बजट मतलब अपने कम से कम बजट में आप यहां पर आ सकते हो चार सुरु आपका बस आना आपका 800 रुपेका हो जाएगा और याप आप स्टे ले सकते हो जारा साथ 500 तो 700 की बीच में और मंदिर में आप आईए पूजा कीजिए महादेव के आप देखे आपके सारे दुख दूख मतलब नस्ट हो जाएंगे कि अपूटली हर हर महादेव बच्चे से लेकर बड़े सब महादेव के दिवाने हैं हर कोई महादेव को पाना चाहता है हमारे दर्शन कोंप्रेट हो चुके हैं हमने आपको दिखा भी दिया हमने एंजॉइ भी कर लिया फोटो वगरा वे क्लिक कर लिये वीडियो भी बना लिये हमारा व्लॉग भी कंटेव चल रहा है तो गाई मैं कहना चाहता हूं आपको कि आप यहां पर बिल्पुल आईए बाई यह 12 तिर लिंगों में से एक है क्रेंबकेशवर जो पिक्तरों की जो पूजा होती है इस तरह के सारे दोश आप यहीं आएक मिटा सकते हो क्योंकि यहां पर जो पूजा होती है वो सच्छी में बहुत फाइदे मन होती है और प्रभी मैं यहां प्रमो किश्नु महेश तो मैं यहां पहुंच गिया, इसकी सा मुझे बहुत खुशी भी है, लेकिन यही मैं चाहूँगा कि महादे मुझे के दरनक बहुत जल्स बुलाएं, और मैं जाऊँगा ज़रूर, यह मैं जाऊँगा तो जाऊँगा जाऊँगा ज़रूर, तो गाई साथ बताना चैनल को सब्सक्राइब के बेना मच जाना, अपने कमेंट्स सेक्शन में, कमेंट्स भर दो वाइक, थैंक यू सू मच, बाए